मुटर्वादी पार्टी के नास्टी अध्याच आधनी अख्लेस यादोजी समाजबादी पार्टी के इस छेत्र से माननी विधायटी समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी और आपके समर्थन से जो यहां से चुनाओ जीतने जा रहे हैं मनोज कुमार जी के लिए एक बार ज समाजबादी पार्टी के सभी मानने लेता गर कॉंग्रिस पार्टी के आवाद में पार्टी के लेता कारे करता गर साथियों और दोस्तों कहां से सुरू करें और कहां ख़तम करें वतन की जो हालत सुनाने लगे गे तो पत्थर भी आसु बहाने लगे गे वटन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्तर भी आसों बहाने लगेंगे अगर भील में खो गई आदमियत तो उसे धूरने में जवाने लगेंगे आदमियत का इंसानियत का तक्ट किया जा रहा है मौजुदा सरकार के अंदर उसको बचाने के लिए हम सारे लोगे कठा हु लगें जो इंडिया कर्वढदर के लडाई चल रही है हम सब को संकर्व बेना है कि उत्तर कुदेश की राजनिती से भी भार्ती बेंता पार्थी की राजनिती कन राजनिती को नफ्रत की राजनिती को खत해요 करना है इंसानियत की मुहबत की भाई चारे की एक्ता की राजनीती को जिनका करना है आगे बढ़ाना है और समाजवादियों का तो इतिहास यही रहा है मैं एक दिन बता रहा था चलेसी को मैं समाजवादी उजन सवा में था मुझे गिरफ्तार किया सुल्तान पुर के जिलाम परसासन में और हमारे दो साती जेल में रह गए मैं अपनी जमानत उठा के दुबारा जेल में गया छे बहीने जेल में रहके आया हूँ और निकलते ही नरेंदर मोदीजी से मैंने कहा आपकी किसी जेल लाथी और मुकर्मे से में दरने वाला नहीं हूँ मेरे चाहे जितना बैसना चाहते हो लगा मुकर्मे जितना लगाना चाहते हो चलाओ याची जितनी चलाने चाहते हो जितनी तुम लाचिया चलाओगे उससे जादा हमारे सीने और कंधे उन लाचियों का सामना करने के लिए तैयार रहेंगे जुल्म की इंतिहां कर दी दस साल हो गए इस सरकार को ये नहीं बताते कि क्या किया दस साल में एक के बाद दूसरा जुम्ला दूसरे के बाद तीसरा जुम्ला लोगों ने कहा मोदी जी का संकल पत्र आया है मैंने का ये संकर पत्र नहीं है जुमला पत्र है जुमला बोलने का काम करते है तुधान मंत्री जी क्या कहता 2014 में आप से बोले भाईयों और मेहनों दो करोन नोकरी नोज़वानों को हर साल दोंगा फिर कहने लगे किसानों की आए दो गुना हो जाएगी फिर कहने लगे देश से महगाई खतम होगी फिर कहने लगे इतना काला धन्लाएंगे इतना काला धन्लाएंगे इतना काला धन्लाएंगे कि हर आदमी के खाते में कितना जमा हो जाएगा जोड से बोलिये 15 लाग खाते 15 पैसे भी नहीं आए 15 पैसे भी नहीं आए और हमारी मात बेहनों ने अपने पती से बचा कर जो 1500 की नोट संदूक में रखी थी कि बेटी की शादी होगी तो ये पैसा काम आएगा जब छोता सा घर बताना होगा तो पैसा काम आएगा कोई पीमार हो जाएगा तो ये पैसा काम आएगा नरेंदर गोदीजी ने कहा माताओ और बेहनों यही काला धन है, लाइन में लग के इसको जमा कर दो, उसको भी जमा करा लिया, नोड़ बन भी करती देख के अंदर, काला धन तो आया नहीं, आप याद रखिएगा, एक ही आदमी को हिंदुस्तान की सारी संपत्ति देते जा रहे हैं, अपने दोस्त को सारी संपत्ति देते जा रहे हैं कोईला उसी के नाम, स्टील उसी के नाम, सेल उसी के नाम, रेल उसी के नाम, बिजली उसी के नाम, पानी उसी के नाम, उस आदमी का क्या नाम है, आप सब लोग जानते हो ना मोदी जी का गोस्त, क्या नाम है, जो उसे बोलिये, अदानी, तो हम आदनी अखले से इंडिया के लिए काम करेंगे और प्रधान मंत्री नर्यत्र मोदीजी आडानी के लिए काम करेंगे याद रखना याद रखना याद है आपको मुख्य मन्पृत श्याद हो दी एम्बूलेंस की सेवाया पर चलाई गुख्य मन्पृत है अखलेस यादो जी तो याद बेरोजगारी भत्ता उस समय दिया गया लैप्टॉप पहुता गया इस्कूल बनाने का काम अस्पताल बनाने का काम बड़े-बड़े हाई में बनाने का काम अखलेस यादो जी के नेटरित में उत्तर्ट देश के अंगर उए तो अखलेस यादो जी एम्बूलेंस की सेवा देते है बेरोजगारी भक्ता देते हैं लैब्टॉप देते हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी क्या कहते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी क्या कहते हैं एक चुनावी सबा में भासर दे रहे थे मोधी जी उन्होंने कहा ये तो जब चुनावी रेली में जाते हैं तो कहते हैं भाईयों और बहलों आपके लिए स्कूल बनवाएंगे अस्पतार बनवाएंगे, एंबुलेंस की सेवा सुरू करेंगे बेज़कारी भगता देंगे और जब धान मंत्री जी जाते हैं रेलियों में तो कहते हैं गाउ गाउ में कबरिस्तान है तो समसान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कहते हैंगे नहीं कहते हैं हमको समसान नहीं चाहिए हमको अपने बच्छों के लिए स्कूल चाहिए अस्पतार चाहिए अच्छी सिछा चाहिए बिजली चाहिए पानी चाहिए क्या करना अगेस में चुलीन सरकारों को बर्खास्त कर रहे हैं चुलीन सरकारों को तोल तोल के गिरा रहे हैं चारखंड में एक आजिवासी नेता, एक मुख्यमंत्री को हेवन सुरेन को पकड़ के जेल में डाल दिया, दिल्ली के तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री को लोगप्रिय मुख्यमंत्री को अर्मिंग केजरिवाल को पकड़ के जेल में डाल दिया, आज मैं पूछना च अगर कोई आदमी चुनाव जीत रहा होता है तो अपने विरोधियों को गिरिफतार कराता है क्या गिरिफतार कराता है क्या गिरिफतार कराता है क्या हरे अखले सियादो जी को CBI का नोटीस कामने स्पार्टी का खाता सीज कर दिया कहीं किसी को पकलते हो कहीं किसी को पकलते हो और 2014 के बाद हिंदुस्तान में एक वासिंग मसीन आई है जिसका नाम है नरंदर मोदी वासिंग मसीन बड़े बड़े भेस्टाचारियों का पाप धोते थे एक फिलिम आई थी राम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते हो धोते भाजपाईयों के लिए मैं कहना चाहता हूँ भाजपा तेरी पाटी मैली हो गई गुनहगारों के पाप धोते धोते प्रदान मंद्री जी कहते हैं मारी गारंटी है कहते हैं मोदी की गारंटी है एक भी भरस्ताचारी को नहीं छोड़ोगा इसकी गारंटी है मैंने का मोदी जी बिलकुल धीक आप कह रहे हैं ये मोदी की गारंटी है किसी भरस्ताचारी को नहीं छोड़ोगा इस बात की प्रफुल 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 जो इतना बड़ा भरस्ताचारी वो इतना बड़ा पदादिकारी यह बीजेपी करना और मैं तो कहता हूँ घष्टाचार के खिराब जब भाजवाई वोलते हैं तो ऐसा लगता है डाकू गबर सिंग और उसामा बिलादेल आहिंसा पर उतेज देरा है अहिंसा पर उतेज़ देरा है कि इतना अहंकार होगया है मोड़ी जी को डानों बदराद देश पर हैं सुना इतना हेंकार इनके मन में, क्या खेर हैं, जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएंगे, क्या खाना है, जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएंगे, नरेंदर मोधी जी, आप अपने मन में इतना हेंकार मत पालिए, आप राम को लाने वाले कोई नहीं है, भगवान उपर वाला, वो हम को लाया है और हम उसके हिसाब से काम करेंगे और हिंदु धर्म जो हमें सिख्षा देता है हिंदु धर्म कहता है वसुधेव पूरा विश्व हमारा परिवार है हिंदु धर्म कहता है धर्म की जय हो अधर्म का नास हो प्राणियों में सत्भावना हो विश्व का कल्यार हो ह tredit kama Kira फटों को व्हें पोलाग करते हैं पहले से पूछना चायता हूँ आप सबसे पूछना चाहता हॉ इस देश पैसे अभारी किस की है बाए किसकी है अज़ाबादी सबसे बढारी हिंदूओं की बेरोजगारी सबसे ज़्यादा बढ़ेगी तो सबसे ज़्यादा नुक्सान किसका हिंदूओं का आपने इस देश्द के ओजुमानों को चार साल के अग्री जोजना में लगा दिया या हमारे जवान बैठे हैं ये जवान दिल्ली के अंदर भी जब दिल्ली पुलिस के जवान शहीद होते थे सरकार उनके चिलता नहीं करती थी भारत के पहले मुख्यमंत्री अर्विंद केद्रिवाल जिन्हों ने कहा सीमा का जवान हो या गुली पुलिस का जवान अगर उसकी शहादत होगी तो एक करोन रुपए के सम्मादासी उसके परिवारवालों को दी जाएगी हम देश वख थे हमारे पुर्खों ने इस देश के ले कुर्मानिया दी है हम दॉक्तर लोहिया को मानने वाले है हम जेपी को मानने वाले है हम गाधी को मानने वाले है हम बाबा साथ डॉक्तर भीम रावम बेटर को मानने वाले है इसनिये जो अखले स्यादोजी ने फॉर्मूला दिया और नारा लगाया कि अब सरकार जो बनेगी वो पीडिये के लिए के लिए के लिए पीडिये के ले काम करेगी और इन नफरत पहलाने वाले लोगों से हमको लड़ना है इनसे संघर्स करना है इनसे किसी मामले में पीछे रहने का काम नहीं करना है मैं भगस्तिंग की लाइन पढ़ रहा था जेल में जट था उनसे मिलने आये उनके भाई फासी की सजा हो चुकी थी भगस्तिंग के भाई निरास हुए जब घर गए तो भगस्तिंग ने उनको चिप्थी लिखी और चिप्थी के आंत में दो लाइने लिखी उन्हें ये फिक्र है हरदम नया तर्जे जफा क्या है हमें भी शौक है सितन की इनके हां क्या है हम देखना चाहता है आप कितना अत्याचार कर सकते हैं हैमन सुरेन पे कितना अत्याचार कर सकते हैं समाजवादियों पे कितना अत्याचार कर सकते हैं अरे समाजवादी तो आंदोलन की कोख से पैदा हुए है आम आदमी पाटी भी आंदोलन के कोख से पैदा हुई पाटी है कामनेस पाटी ने आजादी के आंदोलन में हिस्ता दिया है तो हम लोग तो आंदोलन का एक लंबा इतिहास है लेकिन भाजपाईयों के पुर्खों का इतिहास पड़ोगे तो शर्मिन्दा हो जाओगे सर्मिन्दा हो जाओगे इसलिए मैं आफ सबसे कहने के लिए आया हूँ यह अंतिम चुनाओं है दोहजार चुनाओं आपने सुनाओगा अख्लेश आगद दिनक लिखा आयो ध्याकर सांसज लन्लु सिंग केदा 400 सीट देदो संविधान बदलना है अनन्त हेग्रेग पूर्द केंडरी मंत्री भारती जन्ता पार्टी के कहते 400 सीट देदो संविधान बदलना है जोती में था भारती जंटा पार्टी के प्रत्यासी कहती है चार सो सीड देदो संविधान बदलना है मेरच के प्रत्यासी अरुल गोबिल जिसको सीदे मोदी जी ने उता रहा है वो कहते है चार सो सीड देदो संविधान बदलना है मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ पिछडों से, दलितों से, सोसितों से, वंचितों से, अल्वसंखकों से, आदिवासियों से सबसे हाथ जोड के पील है बाबा साथ डॉक्टर भीम राम बेट करने सम्विधान के निर्माता ने एक सबसे मजबूस सम्विधान और दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तंत्र हमको विरासत में दी है हम अपना सम्विधान बदलने नहीं देंगे चाहे अपने जान की कुर्बानी देनी पड़े और सम्विधान अगर बदल गया तो याग रखना वोर्ट की ताकत आपसे चीन ली जाएगी सम्विधान अगर बदल गया तो याग रखना आरक्षर की ताकत आपसे चीन ली जाएगी आरक्षर ये खतम करेंगे याग रखना वोर्ट की ताकत खतम करेंगे चुनाओं खतम करेंगे हिंदुस्तान बत्ताना साही लाएंगे किम जॉंग का सासन यहाँ पर लाएंगे पुदीन का सासन यहाँ पर लाएंगे इसलिए मैं आप सबसे कहने आया हो मनोच कुमार को साइकल पे बतन दबाके इतनी ताकत लगा दीजिए कि दूसरे प्रत्यासिओं के यहाद जमानक जब्ध हो जाए, समाजबादी पार्टी का प्रत्यासी, इंडिया गरबंदन का प्रत्यासी यहाँ से जीतना चाँए, मैं अजन्द में एक ही बात कहके अपनी बात को खतम करूँगा, आज किसान दुखी है, नौजवान दुखी है, माताय बहने दुखी है, महगाई की मार हम सब छेल रहे हैं आज साहे साथ सो किसानों की शहादत का हिसाब लेना है मोदी जी ने 2014 में कहा था, भाईयों और बहनों घर से निकलना तो घर के सिलंडर को देख के निकलना इस बार मैं उपसे कहने के लिए आया हूँ, नदीना के लोगों, आठ लोग जब आप अपने घर से बोल्ट देने के लिए निकलना तो घर का सिलंडर जरूर देख के निकलना, अखलेस ही कह रहा है थे मोटर साइकल भी बता देना लेकिना मोटर साइकल भी देखके नगलना। जिसमें 120 रूपए लीटर का पैट्रोल तुमने भर्वाया। प्याज महगी खरी दी आलू महगा खरिदा, महगाई आस्मान पे पहुँच गया, महगाई से, बेरोजगारी से, असुच्छा से, छुटकारा चाहते हो, तो यहां से समाजवादी पार्टी के कंडिडेट को जिता देना, समाजवादी पार्टी के कंडिडेट को जिता देना, भाई मनोच कुमादी के लिए, द करेंगा अहलत करें आमाथी पाटी का कारकटा रांमन्रश पार्थी का-कार वर्डश उसमाज-वादी पाट्टी को यहां से जबाने can आर्जारहई है। बतन भी रहा है इस बतन को बचाने के लिए हम सब को हिंदू-मुसल्मान अगणा पिछला जनिस सवन की बाधाएं तोरकर एक साथ काम करना पड़ेगा और सवन छत्री समाज के लोगों को आप देखे कितना अप्रों से बड़ी-बड़ी रेलिया हो रहे हैं ये लाखो लाख को क्या हो गया एक रूपाला जी है इनके केंडर के मंत्री भारती जन्ता पाटी के वो छत्री समाज की बहु बेटियों पे सवाल उठाते हैं मैं उसे कहना चाहता हूँ रूपाला जी अगर आपको हमसे रहना है हमसे रहे हमारे समाज के बहु बेटियों पे सवाल उठाए लोगतन को बचाओ, सम्भिधान को बचाओ, जैहिंग इंकलाब जन्दाबाद